मोदी के सिपाहियों के शब्दवान अब मीडिया को निशाना बनाने लगें जया प्रधार मंतरी नरिंद्र मोदी के 9 महिने के कारिकाल का दबाव उनके सांसदों पर दिखने लगा है तो बता दें आपको मरिंद्र मोदी के सांसद आखिरकार उनकी जुमान अब गर बढ़ाने लगी है 32 सांसद हरीश दुवेदी का बयान आया है कि आखिर जो चैनल उनके खिलाब गलत खबर दिखाता है उस चैनल को देखना छोड़ दो यह कहना हरीश दुवेदी का है सांसद है विजय भी जेप्र पी के अरीश दुवेदी उनके जरीए यह हैरान करने वाला बयान आया है कि जो चैनल मेरे खिलाब गलत खबर दिखाते हैं उस चैनल को देखना छोड़ दो इन्हें गलत नजर आती है क्योंकि इनके खिलाफ अगर वो खबर होती है हरीश दुवेदी के जरीए ये बयान दिया गया है लेकिन इस पर मलम लगाते जरूर नजर आए महीश चर्मा जो की किंद्र में मंत्री है उन्होंने इस बयान पर मलम लगाने की कोशिश जरूर की हाला कि बस्ती से सांसथ हरीश दुवेदी का बयान हैरान करने वाला है उनका साथ कहना है जो चैनल विरोध में खबर दिखाता है जहां हरीश दवेदी सुना अपने नसीहत दे रहे हैं मीडिया को कि आखिर अपनी भूमिका से विमुक हो गए हैं दूर हो गए हैं दूसरी तरफ ऐसी तमाम बातें वो करते नज़रा रहे हैं कि उन चैनलों को ना देखे हैं देखा रहे हैं लेकिन आपको फिर याद दिला दें यह वही हरीश दवेदी हैं जो पहले कुछ और बयान दे रहे थे ब्रस्टा चार को लेकर भी इन्होंने एक बयान दिया था और वो बयान भी आपको याद होगा लेकिन फिर जो वर्तमान में जो इनके जरी बयान आया है जो बात इन्हों ने कही है वो यह कही है कि मीडिया जี้ Ja myडिया आपनी भूमिका से 5 हो गया है यानि कि अब हर इस्ट दवेदी चैनलों को उनकी भूमिका याद दिला रहे हैं वरेराल उनकर कहना है कर्वाहबू गलत शापर दिकाए उस चैनल को ना देखें सुनिए क्या क और बाये आपको दिखाते हैं कि बस्ती के सांसा धरी शुद्वेदी को कौन सी खबर अपने विरोध में दिखती है पक् चोडिकांस करोंगा अमरीका जाओंगे ररी शुरिकर पान दो जाओंगे ररी शुद्वेदी करोंगा जो आपके नाम तर बिध्यार है आपके लियर असार काता है दाओं के दिखाती हूं के लिए विध्यार पानी की विवस्ता, खाने की विवस्ता, सिच्छा की विवस्ता, उसी मैं अधिकारी हो गलाओ गाओंगा भीया, पचास कस्त तुम क्वाओ पचास कस्त भींगो, तो आप पहीं के पैसे की जोड़ी मैं करने। J.P. के लेकिन उनके जरीये जू बात कही गए थी आफिर वो पैसे कहा हैं Pचासफी सदी वो कहा है Pचासफी सदी और लोग कहा हैं आफिर ये कहा कहा Kहा की बात वो कर रहे थे क्या इस पर अगर उनसे कोई सवाल जवाब किया जाता तो क्या गलत है अगर उनकी हकीकत जनता के सामने रखी जाती है तो क्या गलत है और अगर इसे वो हमें गलत भी कहते रहें तो भी हम हकीकत जनता के सामने ये रखते रहेंगे और शाद यही खबर अरीज दुवेदी को यहाँ पर गलत भी लग गए थी और इसके बाद अरीज दुवेदी का साफ कहना है कि आखिर कारून चैनलों को ना देखें जो उनके खिलाफ गलत खबर दिखाता है यह बातें वो अपने समर्थकों से करते नजर आ रहे थे बीजेपी से सांसद है अरीज दुवेदी लेकिन क्या वे यह बूल गए कि जनता कहीं जादा समझदार है जनता कुछ तह करती है कि क्या गलत है क्या नहीं और आकिरकार उनके जरीए जो बयान उस वक्त दिया गया था कि 50 पी सदी वो खाएं 50 पी सदी कोई और खाएं अगर कि वो नहीं खाएंगे तो आकिर कर्चा कैसे चलेगा तो क्या इस तरह का बयान वाजब ठहराया जा सकता है यह सवाल उस समय भी उठाता और यह खबर जब दिखाए जाएगी जाहिर सी बाते इस तरह कि अगर खबरें आएंगी तो दिखाए भी जाएंगी चाहे वो भी भी लग गई और उसके बाद उन्होंने चैनल को निशाने पर लिया आया और आकिर यह भी काय कि ऐसे चैनलों को ना देखें जो चैनल उनके खिलाब गलत खबर दिखाता है